अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इस सेशन में हम Social Entrepreneurship में एक की कॉन्सेप्ट के हवाले से बात करेंगे जिसको Motivation कहते हैं। Motivation क्या है, उसको किस तरह से Social Entrepreneurship में अप्रोच किया जाता है, क्या थेरीज हैं उसकी, किस तरह से प्रैक्टिकल लाइफ में वो नज़र आता है और आप उसको कैसे असेस कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें जो है अगले कुछ मॉड्यूल्स में हम डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, वो एक्टिविटीज़ जिन्हें हम आज Social Entrepreneurship के तौर पर जानते हैं सदियों से की जा रही हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, बीमार लोगों की देखभाल करना, आज हम इसको हेल्थ सर्विस के तौर पर जानते हैं। भूखे को खाना खिलाना, वॉर अगेंस्ट हंगर, अनपढ़ को पढ़ने लिखना सिखाना, एजुकेशन सर्विसेज, ये सारी सर्विसेज जो हैं वो सदियों से दी जा रही हैं। लेकिन Social Entrepreneurship जो है वो फील्ड है जिसने इन सर्विसेज को कोई चैरिटी, फिलैंथ्रोपी या गवर्नमेंट सर्विस की बजाय एक मिशन बना दिया है। सोशल एंटरप्रेन्योर वो शख्स है जिसने इन चीज़ों को अपनी ज़ाती रिस्पॉन्सिबिलिटी ना होते हुए भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी मर्ज़ी से उसको चूज़ किया है, बनाया है। ये सारी एक्टिविटीज़ करना जो है वो आसान नहीं है। ख़ास तौर पर सोशल प्रॉब्लम्स जैसे पॉवर्टी और इनइक्वालिटी है, जैसे एजुकेशन सेक्टर है और उसमें ख़ास तौर पर फीमेल्स की एजुकेशन है, ये बहुत कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स हैं और किसी एक शख्स की एक एफर्ट से इनको हल करना जो है वो बज़ाहिर नामुमकिन नज़र आता है। लेकिन there are people out there जिन्हें हम सोशल एंटरप्रेन्योर्स के नाम से जानते हैं, जिन्होंने इस काम को, इन सोशल इश्यूज़ को टेकअप किया है और वो मिशन के तौर पे इसको करते हैं। उनका प्रॉब्लम जो है वो ज़्यादा चैलेंजिंग उस वक्त हो जाता है जब उन्हें इस काम को, इस सोशल मिशन को आगे बढ़ाने के लिए फंड्स जनरेट करना होते हैं। अगरचे पाबंदी नहीं है, सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो डोनेशन भी ले सकते हैं और लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो बिजनेस रूल्स को इस्तेमाल करते हुए एक एंटरप्राइज इस्टेब्लिश करते हैं जिससे वो प्रॉफिट अर्न करते हैं या कम अज़ कम एक्सेस रेवेन्यू जनरेट करते हैं जिसके ज़रिए से वो अपने मिशन को एक्सपेंड करते हैं।
सोशल प्रॉब्लम्स की नेचर, उनके कॉजेज़ मल्टीपल होते हैं, वो मुख्तलिफ़ फॉर्म्स में अपीयर होते हैं, रिसोर्सेज की स्कैसिटी, रिसोर्सेज के जो चैनल्स हैं उनकी अवेलेबिलिटी, ये सारी जो प्रॉब्लम्स हैं ये एक अच्छा खासा ह्यूज चैलेंज है जो सोशल एंटरप्रेन्योर्स जांचते बूझते लेते हैं। वो ऐसा क्यों करते हैं? ये वो सवाल है जिसको हम Motivation की टर्म्स में देखेंगे। क्या सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं उनकी कोई ख़ास बैकग्राउंड होती है कि वो किसी ख़ास सोशल क्लास या किसी ख़ास कैटेगरी, एथनिसिटी या किसी ख़ास जेंडर से आते हैं? क्या सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं उनकी सोशलाइजेशन इस तरह होती है, उनकी तरबियत ऐसे होती है कि उन्हें हम इतने बेशुमार लोगों में से वो चंद लोग हैं जिन्हें ये प्रॉब्लम नज़र आते हैं और वो उनको हल करना चाहते हैं और उसके लिए एफर्ट करते हैं? क्या सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं उनके पास कोई एक्स्ट्रा पर्सनल करेक्टरिस्टिक्स हैं जो आम आदमियों में नहीं होते, जिनको वो इस्तेमाल करते हुए इन चैलेंजिंग इश्यूज़ को फेस करते और रिजॉल्व करते हैं? मुख्तसर ये कि सोशल एंटरप्रेन्योर्स में ऐसी क्या बात है या उनके पास ऐसा क्या है जिसकी वजह से वो ये चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं। हम उस चीज़ को, उस कैरेक्टरिस्टिक्स को, जो भी वो खूबी या खसूसियत है उसे Motivation के नाम से जानते हैं। Motivation जो है वो किसी भी एक्शन में एक परसिस्टेंट एक एफर्ट है, एक कोशिश है और मुसलसल कोशिश किए जाना है जब तक वो काम जो आपने टेकअप किया है वो पूरा ना हो जाए या वो मिशन जो आपने शुरू किया है उसको आप अकम्प्लिश ना कर लें। और Motivation सिर्फ काम शुरू करने के लिए काफ़ी नहीं होता। ख़ास तौर पर Social Entrepreneurship में जब आप सोशल इश्यूज़ को आप चूज़ कर लेते हैं, ठीक है, you are motivated, कोई ऐसी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है, आप लोगों की तकलीफ़ देख के परेशान हो गए, आपका अपना कोई ऐसी नीड या वांट या ज़िंदगी में कोई ऐसा एक्सपीरियंस हुआ कि आपने सोचा कि आपको ये काम करना चाहिए, आपने उसको टेकअप कर लिया। असल में Motivation की ज़रूरत आपको पड़ती है जब आप उस काम को लेके चलते हैं। आप उस काम को करने के दौरान जब आपके पास रिसोर्सेज नहीं होते, जब आपकी फैमिली और फ्रेंड्स आपको पागल समझ रहे होते हैं या समझते हैं कि आप अपने रिसोर्सेज ज़ाया कर रहे हैं, जब लोग आप पे भरोसा नहीं करते और जब इनफैक्ट सोशल एंटरप्रेन्योर ख़ुद अपने आप पर बाज़ औक़ात शुबा करने लग जाते हैं कि क्या वाकई मैं सही रास्ते पर हूँ, मैंने ठीक काम चुना है, मैं उसको ठीक तरीके से करने की कोशिश कर रहा हूँ, मेरी नीयत ठीक है, तो फिर इतने प्रॉब्लम्स किस लिए। इवन जिन लोगों के लिए वो काम करते हैं बाज़ औक़ात उन्हें यकीन नहीं होता कि वो उनका मसला हल कर देंगे या उनका कोई ऐसा ख़ास पर्पज़ अपना ज़ाती नहीं है उस मसले को हल करने में, बल्कि वो उन लोगों के लिए उस मसले को हल करने की कोशिश कर रहे हैं।
तो थ्रू आउट ये जो प्रोसेस होता है उसमें परसिस्टेंट रहना, उसमें कायम रहना, उसमें कोशिश करते रहना जो है उसको हम Motivation के नाम से जानते हैं। अगले कुछ मॉड्यूल्स में हम Motivation को Social Entrepreneurship के हवाले से देखेंगे कि Social Entrepreneurship में Motivation को कैसे अप्रोच किया जाता है, कैसे थ्योराइज़ किया जाता है, कैसे वो एक्सप्रेस होता है सोशल एंटरप्रेन्योर्स के अंदर, उनके काम के अंदर, और किस तरह वो उनको उनके मिशन को अकम्प्लिश करने में हेल्प करता है, उसके क्या लेवल्स हैं, उसकी क्या टाइप्स हैं, ये चीज़ें हम अगले मॉड्यूल्स में डिस्कस करेंगे। Thank you.